उजास, प्रवेशिका, भाग एक, पाठ एक, परिवार और पड़ोस। भाग दो, अनवरी का परिवार। पृष्ठ चौदह, अनवरी का परिवार। इस पृष्ठ पर एक चित्र है। इस चित्र में कुछ महिलाएँ खेतों में धान लगाती दिखाई गई हैं और सामने एक पेड़ के नीचे दो बच्चे बैठे पढ़ रहे हैं। इस चित्र के नीचे कुछ पंक्तियाँ लिखी हैं जो इस प्रकार हैं। धान लगाई है, अब की खेत में हमने अपनी जान लगाई है। और इसे लिखा है सुशील शुक्ल ने। आप क्या सोचते हैं? यहाँ पर चार प्रश्न हैं। पहले प्रश्न का उत्तर दिया गया है। पहला प्रश्न, क्या इस चित्र में गुड़ाई का काम चल रहा है? इसका उत्तर है नहीं। तो नहीं के आगे सही का निशान लगाया गया है। प्रश्न दो, क्या आपके इलाके में धान की खेती होती है? प्रश्न तीन, क्या आपका परिवार भी मिलकर कोई काम धंधा करता है? प्रश्न चार, क्या आप उस काम में अपने परिवार की मदद करते हैं? अब इन तीनों प्रश्नों के उत्तर आपने चित्र को देखकर बताना है कि इनमें से कौन सा सही है और कौन सा नहीं, और जो सही है उसके सामने आपने सही का निशान लगाना है। शिक्षक निर्देश। इन प्रश्नों के आधार पर सहभागियों के कामकाज और उनके परिवार के बारे में चर्चा करें। ऊपर दिए गए सवालों के नीचे अंगुली रखकर पढ़ें और सहभागियों से हाँ, नहीं पर सही का निशान लगाने के लिए कहें। पृष्ठ पंद्रह। देखिए, पढ़िए और लिखिए। अ से शुरू होने वाला शब्द पहचान कर लिखिए। अनार, रस, पास, पान। रिक्त स्थान। आ से शुरू होने वाला शब्द पहचान कर लिखिए। पारस, आरा, नस, नर। रिक्त स्थान। व से शुरू होने वाला शब्द पहचान कर लिखिए। पासा, सर, नाव, वर। रिक्त स्थान।
वा से शुरू होने वाला शब्द पहचान कर लिखिए। सारा, रवाना, रवा, वापस। रिक्त स्थान। न से शुरू होने वाला शब्द पहचान कर लिखिए। वार, नस, नारा, नापा। रिक्त स्थान। ना से शुरू होने वाला शब्द पहचान कर लिखिए। आना, नाव, आर पार, नस। रिक्त स्थान। र से शुरू होने वाला शब्द पहचान कर लिखिए। पार, पास, पान, रस। रिक्त स्थान। स से शुरू होने वाला शब्द पहचान कर लिखिए। वानर, सावन, सड़क, पावन। रिक्त स्थान। प से शुरू होने वाला शब्द पहचान कर लिखिए। नाव, वर, पपीता, पावन। रिक्त स्थान। शिक्षक निर्देश। सहभागियों को शब्दों को पढ़ने और लिखने का मौका दें और शब्द लिखने में उनकी मदद करें। दिए गए अक्षरों से शुरू होने वाले शब्दों की पहचान कराएँ और लिखने का अभ्यास भी कराएँ।